तो AtoZ study point. प्यारे दोस्तों, जैसा कि देख रहे हैं हम class 8 history and civics ICSE board का हम सॉल्यूशन करेंगे और चैप्टर है कौन सा दोस्तों, चैप्टर 9 की बारे में देखेंगे। जैसा कि economics policies of the British, जैसा कि देख रहे हैं आप लोग के कमेंट से ये वीडियो अपलोड की जा रही है, तो आप लोगों ने इस कहानी को तो आप अच्छी तरह से पढ़े होंगे और इसमें से आप लोग का ये सवाल था कि इसका सॉल्यूशन करने के लिए। तो आइए चलिए देखते हैं आखिर क्या क्या दिया है, कैसे कैसे इसको बनाएंगे, क्वेश्चन आंसर के साथ बने रहें। दोस्तों जैसा कि देख रहे हैं ये आप जब पढ़ रहे हैं इसमें तो इसका जो है ये इंग्लिश मीडियम का है और यहाँ पर देखिए क्वेश्चन आंसर आपके पास दिया हुआ है जैसा कि आपके पास नज़र आ रहा है। और यहाँ से यदि देखा जाए तो ये देखिए यहाँ से आपके पास देखिए यहाँ पर फिल इन द ब्लैंक्स है। क्या आपने फिल इन द ब्लैंक्स तो भर दिया होगा, तो इसका हम नहीं बता रहे हैं। अगर आप नहीं भरे हैं तो कमेंट करके ज़रूर बतावें। ये तो बहुत हल्का है, आप स्टोरी को पढ़ के भी आप बना लिए होंगे, इसलिए हम इसको छोड़ रहे हैं। जैसा कि देख रहे हैं दोस्तों यहाँ पर से कुछ क्वेश्चन दी हुई है सी में कि मैच द फॉलोइंग। यहाँ पर क्या कर रहा है, मैच करने के लिए दिया हुआ है। तो मैच कैसे करेंगे दोस्तों, यहाँ देखें तो यहाँ पर क्या कर रहा है, परमानेंट सेटलमेंट। तो यहाँ यदि एक का यदि बात करें तो इसका दोस्तों आपका कहाँ से मिलान करेंगे, तो इसका मिलान होगा 7093, ऑप्शन नंबर बी, यानी ए का बी में मिलान होगा। और फर्स्ट रेलवे लाइन की यदि बात कही जा रही है तो कहाँ चला था, मुंबई से थाने के बीच में, तो ऑप्शन नंबर डी में आएगा आपका दोस्तों, 2 का डी में। और रेवेन्यू पॉलिसीज की यदि बात की जाए तो इसका दोस्तों सही आंसर क्या होगा, तो ये आपका होगा बेनिफिशियल टू कंपनी, ये हो गया। अब यहाँ कहता है अफीम मार्केट, अफीम मार्केट की मतलब ये हो गया ये चीन से रिलेटेड है, तो यहाँ आपका ए नंबर होगा। और बाकी जो एक बच गया दोस्तों वहाँ आपका देखें तो ये आपका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, 5 का ऑप्शन नंबर सी होगा दोस्तों। तो इस मैच को आप अच्छी तरह से बना लिए हैं। अब आइए जल्दी देखते हैं क्वेश्चन आंसर जो आपके पास दी हुई है। तो यहाँ पर देखिए स्टेटमेंट भी दी हुई है, तो स्टेटमेंट में आप तो अच्छी तरह से इसको ट्रू और फॉल्स कर ही दिए होंगे, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर हम क्वेश्चन आंसर को देख रहे हैं जैसा कि आपके पास दिखाई दे रहा है। Answer the following question briefly, तो इसका वर्णन करने के लिए कहता है क्वेश्चन नंबर 1 2 3 4 5, तो इसका हम क्वेश्चन आंसर का सॉल्यूशन करते हैं। देख रहे हैं प्यारे दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 1 है what was the permanent settlement revenue system. तो इसका आंसर क्या लिखेंगे, the permanent settlement was a land revenue system that established a fix amount of revenue to be paid to the East India Company by the zamindari. तो ये आपको लिखना है। और इसके लिए बच्चों यहाँ पर देखें तो क्वेश्चन नंबर 2 है what was the रैयतवाड़ी सिस्टम, यानी कहता है रैयतवाड़ी सिस्टम क्या था, how did it the affect the farmer, और ये किसानों पर क्या प्रभाव पड़ा, तो ये के बारे में लिखने के लिए कहा गया है।
तो दोस्तों प्यारे बच्चों ध्यान रहे, लिखिए यहाँ से, the Ryotwari system was a land revenue system in the British India introduce by the Thomas Munro. यानी थॉमस मुनरो के द्वारा ये नीति को लागू किया गया था, रैयतवाड़ी प्रथा, और which allowed the government to the deal directly with the cultivator for the revenue collection and give the peasant freedom to the acquire new land for the cultivation. यानी ये किसानों को बहुत ही दुख दर्द ये अंग्रेज लोग दे रहे थे, तो उसके बारे में कहता था कि आखिर ये रैयतवाड़ी प्रथा क्या था और ये किसानों को क्या प्रभाव पड़ता था, ये आपसे पूछा गया है। प्यारे दोस्तों जैसा कि देखें क्वेश्चन आपके पास नेक्स्ट है, what was the basic aim of the economic policies introduce in India. तो ये आपका क्वेश्चन है, क्वेश्चन को देख रहे हैं और यहाँ पर देखें बच्चों तो आपका आंसर लिख लीजिए, आपके बुक में भी दी हुई है, तो स्टोरी के पढ़ के आप लिख भी सकते हैं। The basic aim of the economic policies introduce in the mid nineteen century, ये कहा गया, अतः government of India modify the trade international trade policies is to make the economy of the country India strong. तो इस तरह से आंसर को लिख सकते हैं। अब आइए बच्चों क्वेश्चन नंबर फोर्थ को देखते हैं। जैसा कि देख रहे हैं बच्चों फोर्थ नंबर क्वेश्चन है, why did the British force the farmer to grow opium and indigo. यानी ये नील की खेती जो कर रहा था तो ब्रिटिश सरकार ने किसान के लिए क्या प्रभाव कर रहा था, क्यों उसको जिम्मेदार कर रहा था, क्यों उसको मजबूर कर रहा था, ये कहा गया है। तो बच्चों इसका आंसर को लिख लीजिए, the British force Indian farmer to grow indigo because indigo planning planting become more and more commercially profitable because of the demand for the blue dye in the Europe. यानी इनका नील का खेती करवा रहा था और उसके बाद क्या करता था, ये यूरोप को भेज दिया करता था। It was introduce in the large parts, और इससे क्या होता था, अंग्रेज को काफ़ी मुनाफा होता था, बहुत धन कमा लेता था। और वो क्या करते थे, जैसे यहाँ पर दिया है, वर्धमान में दिया है, बांकड़ा में दिया है, ये सभी जगह जो दिया था ना पाकुड़ा में, तो ये बहुत ही फेमस यहाँ पर नील की खेती किया जाता था। प्यारे बच्चों इस तरह से आप अपना आंसर को लिख सकते हैं। जैसा कि देख रहे हैं क्वेश्चन क्या है फाइव में, how did the railway impact the common people of the India in the social sphere. यानी ये रेलवे का जो प्रभाव पड़ा तो क्या इसका जनता पे पड़ा, ये आपसे पूछा गया है। तो लिखेंगे in India railway were introduced by the British in 1850। How it began to the operation in 1853, it affected the structure of the Indians economy in many ways. तो इसका पॉइंट को लिख लीजिए, it enable the people to the undertake long distance travel and thereby break geography आइशियल and the culturally bridge. तो इस तरह से बच्चों आप आंसर को लिख सकते हैं और अगर किस तरह की दिक्कत हो तो कमेंट जरूर करें।